जय हिंद दोस्तों, मैं इस समय अपने फार्म हाउस से बोल रहा हूँ, थोड़ा ठंड है। हम आज जो बात करेंगे इस एपिसोड में that will be related to the blast which occurred in Delhi Israel embassy के पास। अभी इस पे काफ़ी बातें हो रही हैं कि ये blast जो है ईरान ने कराया है और जब उस समय बीटिंग the retreat चल रही थी, उस समय सुरक्षा में क्या कोई बड़ी चूक हुई है? तो सबसे पहले हमारे लिए जानना ज़रूरी है कि ईरान और इसराइल के बीच में क्या रिलेशनशिप है। इन दोनों की जो रिलेशनशिप है वो तकरीबन 1988 तक बहुत बढ़िया रही थी और टर्की के बाद ईरान पहला देश, दूसरा देश था जिसने इसराइल को मान्यता दी थी। उसके बाद 80 के दशक में जब ईरान इराक युद्ध शुरू हुआ तो इसराइल जो है वो ईरान को वेपन सप्लाई करता था इराक के खिलाफ। और ईरान में एक समय तकरीबन एक लाख से भी ज़्यादा ज्यूज वहाँ पे रहते थे। अभी हम इस समय जो बात करें, जो मुस्लिम देशों की जो यूनियन है ओआईसी, उसके अंदर टर्की जो है वो उनका नेता बनना चाहता है और उसके साथ पाकिस्तान, कुछ हद तक मलेशिया और ईरान का नाम उसके साथ आता है। ईरान जो है वो इसराइल के साथ इस समय उनका बड़ी देरों से, बड़े दशकों से एक प्रॉक्सी वॉर चल रहा है। और उसकी वजह यह है कि इसराइल चाहता है कि टर्की, ईरान जो है वो न्यूक्लियर पावर ना बने। और इराक का जहाँ तक सवाल है, वो जो पैलेस्टीन का जो पार्टीशन हुआ था उसके खिलाफ है और वो इसराइल को पसंद नहीं करते हैं as a nation, as a growing nation. लेकिन इसराइल जो है वो एक ऐसा देश है जिसमें तकरीबन आप ये मान के चलिए अस्सी लाख की आबादी वाला देश है और वहाँ पे सारे सोल्जर हैं और वो टेक्नोलॉजी में, वेपन्स में, इंटेलिजेंस तंत्र में वो बहुत बढ़िया काम कर रहे हैं। तो अब जब शक की सुई ईरान पे जा रही है तो ये एक प्लॉट भी हो सकता है, ये एक नैरेटिव भी हो सकता है। और दूसरा, अगर हम ये मान के चलें कि जो blast हुआ था वो काफ़ी क्रूड किस्म का blast था, जिसके अंदर अमोनियम नाइट्रेट और बाल बेयरिंग वगैरह यूज़ किए गए थे। अभी मोसाद जो है दुनिया भर में एक बहुत ही अच्छी इंटेलिजेंस एजेंसी मानी जाती है जो इसराइल की है, वो भारत में पहुँच चुकी है और वो अपना इन्वेस्टिगेशन कर रहे हैं। तो ये सारी चीज़ें इस एंगल से अगर हम देखें कि जो भी शरारती तत्वों ने इसको किया है, इसके अंदर पाकिस्तान भी हो सकता है because Pakistan कभी भी भारत में पीस नहीं चाहता है। और उनका ये मुद्दा हो कि भारत और ईरान के जो काफ़ी अच्छे सुदृढ़ रिश्ते हैं, उनको ख़राब किया जाए। और इसराइल के साथ भी किसी किस्म का टर्की की अगुवाई में, चाइना की सपोर्ट के साथ एक वातावरण तैयार किया जाए जिसमें मुस्लिम नेशन जो हैं वो सारे इकट्ठे होकर इसराइल के ख़िलाफ़ लड़ें। अब ये कैसे चीज़ें फ़ैन आउट होती हैं, कैसे ये आगे काम बढ़ता है, कैसे जो इंटेलिजेंस एजेंसी हैं वो अपनी क्या रिपोर्ट देती हैं, लेकिन सरसरी तौर पे देखने से यही लगता है कि ये जो बॉम्ब है ये किसी एमेच्योर का और बड़ी ही क्रूड टेक्नोलॉजी वाला बम है और उसके अंदर कोई ज़्यादा डीपर कंस्पिरेसी नहीं हो सकती है। उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। इसको शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए एंड गॉड ब्लेस you. जय हिंद।